हेलो दोस्तों एम एस किचन लाइफ में आपका स्वागत है। देखिए ये रेसिपी कितना क्रंची बन करके तैयार हुआ है। जिन्हें मीठा खाना पसंद है, उन्हें खूब पसंद आने वाला है। देखिए कितना क्रंची और टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 50 ग्राम नारियल को पाउडर बना लेना है। 50 ग्राम नारियल के लिए हम आधा कप चीनी लेंगे। अगर ज़्यादा मीठा पसंद ना हो तो थोड़ा कम लें। तो चलिए अब पैन गर्म करते हैं। इसमें दो टीस्पून घी डालें। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लें। जब ये रोस्ट हो जाएगा तो इसमें चीनी डाल देंगे। तो चलिए अब ये रोस्ट हो चुका है, इसमें चीनी ऐड कर देते हैं। आधा गिलास पानी डालें। जब इसमें उबाल आ जाए तो नारियल का पाउडर इसमें डाल देंगे। कोकोनट पाउडर डाल करके इसे पकाना है। कलर के लिए मैंने थोड़ी सी फ़ूड कलर यूज़ किया है। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना ना डालें। फ्लेम को मीडियम ही रखें, मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाना है। जब चीनी का पानी पूरी तरह से सोख ले तो इसे भून लेंगे। भून करके निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए अलग रख दें। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक आगे का स्टेप कर लेते हैं। अब एक बाउल ले लें, इसमें एक टेबल स्पून मैदा डालें। इसका घोल बनाना है। घोल आपको गाढ़ा नहीं बनाना है, पतला घोल बनाना है। एकदम इस तरह से पतला घोल बना लें। तो चलिए घोल तो तैयार हो चुका है। ये ब्रेड क्रम्ब है, मैंने इसे पहले से ही तैयार करके रख लिया था। अब एक ब्रेड का पीस ले लें और इसके चारों तरफ का पार्ट काट करके हटा दें। चलिए अब आगे का स्टेप करते हैं। तो इसे पानी में डीप करना है, तो इसे पानी में डीप करके दबा करके आपको पानी खूब बढ़िया से निकाल देना है। चारों तरफ से दबा करके पानी निकाल दें। एक बात और बताना चाहूँगी, जब आप इस रेसिपी को बनाएं तो उसी टाइम गरम गरम ही सर्व करें, ठंडा नहीं होने देना है। अब जो नारियल का हलवा तैयार किया गया है उसे इसके अंदर भर देंगे और इसे चारों तरफ से दबा देंगे ताकि ये खुले नहीं। इस तरह से चारों तरफ से दबा दें। तो देखिए ये इस तरह से पेटिस बन करके तैयार हो जाएगा। अब इसे मैदा के घोल में डुबो करके ब्रेड क्रम्ब पे चारों तरफ से लपेट देंगे। ये स्टेप थोड़ी सावधानी पूर्वक करेंगे ताकि ये टूटे नहीं। तो चलिए चारों तरफ से इसे बराबर से लपेट दें। जब तक कि पैन में ऑयल गर्म करने के लिए रख लें और इसे डीप फ्राई कर लें।
तो गाइस ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगा, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये क्रिस्पी बनता है और नाश्ते में आप इसे आराम से बना करके ले सकते हैं। मैं इसे आपको तोड़ करके दिखाऊंगी ये कैसा बना है। गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा मेवा काट करके इस पर छिड़क दें। ये देखिए कितना क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और आपने बनाया तो कैसा बना ज़रूर कमेंट करें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care.